हलो मैं हूँ रेखायादा और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई पेस्ट टोनर हमेशा से ही स्किन के रूटीन का जरूरी हिस्सा रहा है टोनर स्किन को समान स्थिति में लाने में मदद करता है ये आपके स्किन को साफ कर चमकदार बनाता है साथ ही आपके स्किन के pH लेवल को भी मिंटेन करता है और आपके चहरे पर डैमेज हो चुके कोशीकाओं की भी मरम्मत करता है तो चलिए आज हम बताते हैं कि आखिर फेस टोनर इतना जरूरी क्यों है सबसे पहली चीज जो पेस टोनर आपके स्किन के लिए करता है वो ये है कि आपके पेस के पोर्स को टाइट करता है इससे आपकी स्किन देखने में जमा लगती है स्किन का pH अगर जादा या कम हो तो चहरे पर पिमपल्स आ जाते हैं इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप स्किन के pH लेवल को मेंटेन रखे ऐसे में टोनर आपकी मदद करता है और आपकी स्किन की क्वालिटी को बनाए रखता है पेस्टोनर आपके मौस्चराइजर को लॉक कर देता है जिससे आपकी स्किन का टेक्श्चर अच्छा लगता है साथे इससे स्किन डल नहीं लगती और अगर आपको अपनी स्किन को हेल्दी और मौस्चराइज रखना है तो रोज पेस्टोनर ज़रूर लगाए स्किन केर प्रोडक्ट को हाइडरेटिंग जरूर होना चाहिए धेर सारा मेकप और पॉलियोशन की वजह से स्किन रूखी और बेजान हो जाती है इसलिए फेस टोनर लगाकर उसे हाइडरेट किया जाना चाहिए इससे स्किन मुलायम बनी रहती है अगर इसकिन में बहुत जादा तेल बनता है तो पोर्स बंद हो जाते हैं और एक्ने हो जाता है इससे बचने के लिए रोजाना स्किन पर फेज टोनर लगाना चाहिए इससे आपकी स्किन ओयल फ्री रहती है आपके स्किन हर दिन धोल और प्रदूशन के चपेट में आती है इसलिए जाहिर सी बात है कि उस पर धेर सारा मैल भी जम जाता होगा, ऐसे में टोनर लगाए, जिससे पोर्स ब्लॉक हो जाए और गंदगी अंदर ना जाए, एक लड़की के लिए सबसे बुरी बात ये है कि उसके चहरे पर आकने हो जाए, अगर आपने आकने की कोई क्रीम खरीदी है और वो फाइदा भी नहीं कर रही है, तो आपको अपनी ब्यूटी रूटीन को बदलना होगा, आपको डेली बेसिस पर टोनर लगाना होगा, आप चाहें तो ओली पेस के लिए टोनर खरीद सकती है, या फिर आप खुद ही घर पर इसे बना भी सकती है, अगर आ रोज सुबा चहरे को अच्छी तरह पोच कर एक कॉटन की मदद से पूरे चहरे पर टोनर लगाए, और खुद ही इसका फर्क देखें, ये आपके स्कीन को हाइडरेट भी करता है, और साथ ही साथ मौस्चराइज भी करता है, जिससे स्कीन हमेशा खिली-खिली नजर आती ह आई होप आपको ये ब्यूटी टिप्स पसंद आए होंगे, ऐसी ही टिप्स के लिए देखते रहे बोल्ट स्काई और हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए